Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे स्पॉटिंग एरर के कुछ न्यू पैटर्न के क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस ibps PO, ibps clerk और दूसरे सभी बैंकिंग एग्जाम्स और इंश्योरेंस एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, एक ये नया पैटर्न है और इस पैटर्न में आपको क्या करना है। देखिए, नए पैटर्न के जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं उनका सिंपल सा मतलब ये है कि क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करके, थोड़ा सा चेंज करके एक अलग फॉर्मेट में दिया जाता है ताकि स्टूडेंट्स का जो ओरिजिनल टैलेंट है या ओरिजिनल इंटेलिजेंस है उसको चेक किया जा सके। बेसिक कॉन्सेप्ट्स और बेसिक प्रिंसिपल्स सारे सेम रहते हैं, केवल क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करके दिया जाता है। ठीक है, अब इसमें देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा पहले हम ये डायरेक्शंस पढ़ते हैं। In each of the questions given below, a sentence is given which is then divided into five parts, out of which the last part is correct. एक सेंटेंस दिया है और सेंटेंस को पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिसमें से लास्ट पार्ट जिसको बोल्ड में दिखाया गया है वो ऑलरेडी करेक्ट है। ठीक है, there is an error in three parts of the sentences and only one part is correct. You have to choose the correct part as your answer. मतलब जो लास्ट पार्ट है वो ऑलरेडी करेक्ट है, इसके अलावा जो चार पार्ट हैं उसमें से तीन पार्ट गलत हैं और एक पार्ट सही है। तो सही पार्ट को आपको देखना है। तो इन चार पार्ट्स में से जो ग्रामेटिकली सही आपको लग रहा है वो आपका आंसर है। ठीक है, तो इसमें ट्रिक ये हो सकती है, एक तो ये हो सकता है कि आप उस पूरे सेंटेंस को पढ़ें, और एक ट्रिकी यदि मेथड अपनाया जाए तो उस, उसमें ये हो सकता है कि आप डायरेक्टली देख सकते हैं कि कौन सा पार्ट ग्रामेटिकली सही लग रहा है। ठीक है, जैसे यहां से हम देखते हैं, इसको थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। Two years after accepting a justice R M Lodha committee. R M Lodha committee जो है राजेंद्र मल लोढ़ा कमेटी इसका नाम है, और ये बीसीसीआई से रिलेटेड है। बीसीसीआई में कुछ जो स्कैंडल्स हुए थे आईपीएल के और कुछ रिफॉर्म्स को लेके इसने कुछ रिकमेंडेशन सजेस्ट किए हैं, तो उसके बारे में है जी आर एम लोढ़ा कमेटी। तो चूंकि ये कमेटी आ, एक पर्टिकुलर कमेटी है, ठीक है, इसके लिए इस, इसलिए इससे पहले हम ए नहीं लगा सकते। तो यहां पर ये पार्ट आपका गलत हो गया, यानी कि यानी कि फर्स्ट पार्ट आपका गलत हो गया। अब दूसरा पार्ट देखिए, कमेटीज रिकमेंडेशंस। चूंकि चूंकि जो रिकमेंडेशंस हैं, जो सिफारिशें हैं वो कमेटी की हैं, कमेटी ने दी हैं, तो इसलिए कमेटी के आगे अपॉस्ट्रोफी एस आप लगा सकते हैं, ये सही है। Committees recommendations the Supreme Court has now, the Supreme Court singular है तो हैज लगाना सही है, नाउ सही है। एक्सटेंडेड नाउ के साथ एक्सटेंडेड लगाए जो कि थर्ड फॉर्म है, तो इसका मतलब हैज का प्रयोग यहां पर सही है। तो अब आप देखिए सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट आपने देखा और सेकंड पार्ट को देखने के बाद हम यह पता लगा सकते हैं कि इस पार्ट में कोई गलती नहीं है। तो यहां पर ठीक है, सेकंड पार्ट आपका आंसर हो सकता है। तो इस तरीके से भी आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन देखते हैं, आगे पढ़ते हैं। Extended some concession to whom aggrieved. देखिए कंसेशन यहां पर यह बोला जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ कंसेशन दिए, लेकिन किसको दिए? टू हुम अग्रीव्ड की जगह, अग्रीव्ड क्या है? एक एडजेक्टिव है। अग्रीव्ड का मतलब होता है जो व्यक्ति दुखी है या पीड़ित है, उसको हम बोलते हैं अग्रीव्ड। तो एडजेक्टिव किसको क्वालिफाई करता है? एडजेक्टिव क्वालिफाई करता है आपका नाउन या प्रोनाउन को, तो यहां पर नाउन या प्रोनाउन होना चाहिए। तो यहां पर यदि आप दोज लगा दें, कंसेशन टू दोज एग्रीव्ड, तो दोज का मतलब होता है दे पीपल, और दे पीपल में नाउन आपका आ गया। तो यहां पर दोज कहना सही रहेगा, हुम का यहां पर कोई सेंस नहीं है। Concession to those aggrieved, concession to those aggrieved by the rigorous rules which aim to revamp. इस पूरे सेंटेंस का मतलब क्या है? पूरे सेंटेंस का मतलब ये है कि 2 years after accepting Justice R M Lodha's committee recommendation, the Supreme Court has now extended some concession. Supreme, Supreme Court ने एक्सटेंड किए हैं कुछ कंसेशन उन लोगों के लिए जो एग्रीव्ड थे, आ, जिनको, जिनको, आ, किसी पर्टिकुलर, आ, डिसीजन से पीड़ा हुई थी, दुख हुआ था, ठीक है। By the rigorous role, by the rigorous rules, जो रिगरस रूल्स थे, जो कठोर रूल्स थे, उनसे कुछ लोगों को जो दुख हुआ था, which aimed to revamp cricket administration in the country, ठीक है। तो इसमें हम क्या बोल रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने अभी एक्सटेंड किया है उन रूल्स को जो कि पहले लागू थे और जिनकी वजह से कुछ लोगों को एग्रीव, अ, फील करना पड़ा। तो यहां पर एक्चुअली ये एम जो है, ये, ये इसकी जगह हमें बोलना पड़ेगा विच एम्ड, विच एम्ड, क्योंकि पास्ट रूल को यहां पर चेंज करके बताया जा रहा है। यहां पर यह बताया जा रहा है कि पास्ट में जो रूल्स थे उनको एक्सटेंड किया गया है, ठीक है। तो इसलिए यहां पर आपका जो आंसर होगा वो सेकंड होगा। सेकंड पार्ट में देखिए कोई गलती नहीं है। अब यहां से हम फिर से देख लेते हैं एक बार। फर्स्ट पार्ट में इसमें एक, एक ही गलती है, दूसरा पार्ट सही है, तीसरे पार्ट में इसमें हुम की गलती है, चौथे पार्ट में इसमें, चौथे पार्ट में इसमें एम की गलती है, एम की जगह एम्ड होना चाहिए, पांचवा पार्ट ऑलरेडी सही है। तो इस तरीके से इसमें सेकंड पार्ट गलत है और ये पार्ट देखिए बिल्कुल सही है, committees recommendations the Supreme Court has now. तो आप डायरेक्टली सेकंड पार्ट, डायरेक्टली आप जो करेक्ट पार्ट है उसको भी आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखते हैं, देखिए इसमें करते हैं in, in interpretation at statue if the language is not clear words have to be construed. नहीं नहीं, इस सेंटेंस में मैं कुछ, मैंने कुछ मीनिंग आपको नहीं बता पाया, मीनिंग मैं थोड़ा सा बता देता हूं। कंसेशन का मतलब होता है किसी में किसी व्यक्ति को छूट देना, ठीक है। एग्रीव्ड मतलब दुखी होता है, रिगरस मतलब कठोर रूल्स जो होते हैं, और रीवैम्प का अर्थ होता है किसी चीज को मॉडिफाई करना, उसको चेंज करना, उसको हम बोलते हैं रीवैम्प, ठीक है। तो ये है इसका। और एक्सटेंडेड का मतलब उसको थोड़ा सा और, और उसको एक्सटेंड कर देना और उसकी लिमिट बढ़ा देना, उसको हम बोलते हैं एक्सटेंडेड।
इसमें हम देखते हैं in interpretation at statues if the language is not clear words have to be construed on the light of legislative scheme, the object of enacting the provision and the ultimate effect of adoption one or the other construction. देखिए इस पर्टिकुलर सेंटेंस में ये एक्चुअली हिस्ट्री से रिलेटेड सेंटेंस है और इसमें स्टैचू की बात हो रही है, ठीक है। इन इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैचू होना चाहिए। In interpretation of statue, statue का, स्टैचूज का जब हम इंटरप्रिटेशन करते हैं उस पर जो कुछ लिखा हुआ है उसको हम इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं, उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। In interpretation of statues, in interpretation of statues होना चाहिए ये, ठीक है। इंटरप्रिटेशन मतलब उसका मतलब निकालना, उसको समझाना। इन इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैच्यू, ये ऑफ स्टैच्यू होना चाहिए, क्योंकि इन इंटरप्रिटेशंस एट स्टैच्यू का कोई मीनिंग नहीं है। एट स्टैच्यू, एट हम लगा, लगाते हैं किसी पर्टिकुलर पॉइंट के लिए। तो in interpretation of statue if the language is not clear words have to be construed. Construed मतलब उसका मतलब निकालना। Words have to be construed on the light of. देखिए एक फ्रेज होता है in the light of. In the light of मतलब के मतलब, मतलब उस कॉन्टेक्स्ट में उसको समझना है। तो यहां पर ये गलत हो गया, यहां पर एट गलत हो गया। स्कीम द ऑब्जेक्ट ऑफ, चूंकि यहां पर ऑफ लगा है, ऑफ एक प्रपोजिशन होता है, इसके बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाते हैं तो ये सही है। Scheme the object of enacting the provision and, अब देखिए आप पूरा सेंटेंस मत पढ़ें, और इसके बाद देखिए ये वाला जो पार्ट है थर्ड पार्ट, इसमें कोई भी गलती नहीं लग रही है। Scheme the object of enacting the provision, तो थर्ड पार्ट इसमें सही है। द अल्टीमेट इफेक्ट, देखिए अल्टीमेट जो होता है वो एक ही होता है, तो इसलिए इफेक्ट्स कहना यहाँ पर गलत होगा, और बाकी पार्ट्स तो सही है। ये वाला पार्ट जो है ये सही है, scheme the object of enacting the provision and, third part जो है ये सही है इसमें। तो डायरेक्ट थोड़ा सा पढ़ के भी आप इसको डायरेक्ट आंसर भी आप निकाल सकते हैं, और इस तरह के क्वेश्चन में आप 8 से 10 सेकंड में मेरे हिसाब से इसका आंसर आप आराम से निकाल सकते हैं इस तरह के क्वेश्चंस में। देखिए यहाँ पढ़ते हैं हम टेलियोलॉजी। टेलियोलॉजी किसी साइंस का नाम है, कोई सब्जेक्ट का नाम है, ठीक है। तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि teleology is the study of the ends और पर्पसेस that things serve. Things के आगे सर्व लगा है, थिंग्स जो नाउन है वो प्लूरल है, इसलिए सर्व कहना सही है। और teleology is the study of the ends, ये ऑफ वाले जो फ्रेजेस होते हैं इसमें हम दो बार द लगाते हैं, ठीक है। Teleology is the study of the, ये सही है, ऑफ द एंड्स और purpose that thing serve. And Aristotle, Aristotle एक सोशियोलॉजी में एक फिलोसफर है, जिनको हिंदी में हम अरस्तु बोलते हैं, एरिस्टोटल। तो एरिस्टोटल्स एम्फेसिस, एम्फेसिस जो है वो एरिस्टोटल का है, तो इसलिए अपोस्ट्रोफी एस यहां पर सही है। On teleology has repercussions, repercussions का मतलब क्या होता है? दुष्परिणाम।
Throughout his philosophy, ये सेंटेंस पूरा सही है, इसमें कहीं पे भी कोई गलती नहीं है। टेलियोलॉजी एक साइंस होती है जिसमें हम एंड्स और पर्पस, किसी, किसी चीज का पर्पस क्या है, किसी चीज के होने का रीजन, किसी चीज के होने का हम कॉज उसमें स्टडी नहीं करते, किसी चीज के होने का पर्पस हम उसमें स्टडी करते हैं टेलियोलॉजी में, ठीक है। एम्फेसिस मतलब जोर देना किसी के ऊपर, एम्फेसिस। रिपरकशंस मतलब आ, किसी चीज के दुष्परिणाम। थ्रू आउट मतलब पूरा, थ्रू आउट हिज फिलोसफी मतलब उसकी पूरी फिलोसफी में। तो ये जरूरी नहीं है कि आप सेंटेंस का मतलब निकाल पाएं, ये जरूरी नहीं है, और उसके बावजूद भी आप सेंटेंस को सही कर सकते हैं। तो इसमें आपका आंसर क्या होगा? इसमें आपका आंसर होगा ऑल आर करेक्ट, क्योंकि इसमें किसी भी पार्ट में ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं है। नेक्स्ट पार्ट हम देखते हैं, the Congress would need to beat back the BJP in states. हम यहां पर एक फ्यूचर इंसिडेंट की बात कर रहे हैं कि कांग्रेस को बीजेपी को हराना होगा। The Congress would need to, हालांकि यहां पर वैसे वुड थोड़ा सा गलत है, आ, क्योंकि वुड को हम इमेजिनरी सिचुएशन में लगाते हैं या पास्ट टेंस में लगाते हैं, वुड कहना यहां पर गलत है। हालांकि इस तरह के सेंटेंसेस को आप स्पोकन इंग्लिश में बोल सकते हैं, वो सही माना जाएगा, लेकिन यहाँ पर ग्रामेटिकली वुड गलत है, वुड की जगह विल होना चाहिए। The Congress will need to beat back the BJP, BJP से पहले द लगा है, ये सही है। In states where the two parties are lock, two parties are lock की जगह क्या होना चाहिए? Two parties are locked, two parties are locked, two party को लॉक कर दिया गया है या टू पार्टीज लॉक कर दी गई हैं। इज एम आर के बाद हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं पैसिव वॉइस में, ठीक है। Two parties are locked in a head to head contest, otherwise it will be difficult. एक सेकेंड, इसको फिर से पढ़ते हैं। The Congress will need to beat back the BJP in states where the two parties are locked in head to head contest, otherwise it will be difficult. किसकी बात कर रहे हैं हम? कांग्रेस की। कांग्रेस के लिए यहां पर क्या आया? इट। तो it will be difficult for it हम बोल सकते हैं, डिफिकल्ट थ्रू इट नहीं, difficult for it to stitch together an effective and successful pre poll and post poll alliances. तो यहां पर इस पार्ट को आप देखिए, बाकी पारा, बाकी सारा पार्ट भूल जाइए आप, इस पार्ट को देखिए। टुगेदर एंड इफेक्टिव से पहले एन लगा है, effective and successful, together and effective and successful. इस पार्ट में गलती बताइए कहां पर है? इस पार्ट में कोई गलती नहीं है, ये पार्ट पूरे तरीके से सही है, ठीक है। इसलिए फोर पार्ट जो है इसमें आपका आंसर होगा, क्योंकि फिफ्थ पार्ट तो पहले से ही सही है, बाकी के जो चार पार्ट है उसमें से करेक्ट पार्ट निकालना है, तो फोर पार्ट इसमें सही है। और बाकी के तीन पार्ट में क्या गलती है ये मैंने बताया आपको कि यहां पर वुड की जगह विल आएगा, सेकंड में टू पार्टीज आर लॉक्ड होगा यहां पर, क्योंकि पैसिव वॉइस में हम इज एम आर के बाद ईडी लगाते हैं। और यहां पर, यहां पर मैंने बताया कि थ्रू की जगह यहां पर थ्रू की जगह आपका फॉर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से फोर इसका आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं the Supreme Court's dismay upon union government. Dismay का मतलब क्या होता है? दुख या निराशा या डिसअपॉइंटमेंट, उसको हम बोलते हैं डिसमे। और डिसमे हमें किसी चीज के ऊपर होता है, जैसे किसी चीज पर गुस्सा आ रही है, किसी चीज पर दुख है, उसको हम बोलते हैं डिसमे। तो डिसमे के साथ यहां पर हम अपॉन न लगाते हुए हम लगाएंगे ओवर, क्योंकि अपॉन हम लगाते हैं, जैसे, जैसे मैं बोलता हूं, जैसे हम बोलते हैं कि cat jumped upon the table, तो कोई फिजिकल मूवमेंट, फिजिकल कोई चीज का जब मूवमेंट होता है तो उसके लिए हम अपॉन प्रपोजिशन का यूज करते हैं। अपॉन यहां पर गलत है। डिसमे किसी चीज के ऊपर हो सकता है, दुख या पीड़ा या निराशा किसी चीज के ऊपर हो सकती है। The Supreme Court dismay over, over कहना यहां सही होगा, ओवर यूनियन गवर्नमेंट एंगेज, ठीक है। तो यहां पर आपका अपॉन की जगह ओवर आएगा। यहां पर इंगेज, इंगेज जब आप होते हैं तो किसी चीज में इंगेज होते हैं, engage in, engage in frivolous litigation by repeatedly filing applications, filing appeals on already settled identical question. देखिए थर्ड पार्ट देखिए, ये बिल्कुल सही है। ऑन ऑलरेडी सेटल्ड मतलब ऐसे क्वेश्चन जो ऑलरेडी जिन पर निर्णय हो चुका है, सेटल्ड हो चुके हैं वो। थर्ड पार्ट इसका सही है, ठीक है, थर्ड इसका सही आंसर आपका होगा। कुछ मीनिंग देख लेते हैं। डिसमे का अर्थ होता है निराशा या पॉइंट, डिसअपॉइंटमेंट, ठीक है। इंगेज मतलब किसी चीज में व्यस्त होना। फ्रिवोलस मतलब मूर्खतापूर्ण, सिली। लिटिगेशन मतलब जो, जो कानूनी जो दाव पेच होते हैं उसको हम बोलते हैं लिटिगेशन। रिपीटेडली मतलब बार बार, फाइलिंग मतलब फाइल करना, अपील मतलब रिक्वेस्ट, ठीक है। और आइडेंटिकल मतलब एक जैसे। लॉ पुट ओनस का मतलब होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी, ओनस। रिफॉर्म का मतलब होता है सुधार। अपील का अर्थ होता है रिक्वेस्ट करना, ठीक है। रिपीटेडली का मतलब बार बार। तो इस तरीके से मैं सारे वर्ड मीनिंग भी आपको बताऊंगा और इसमें मैं ये भी बताऊंगा कि कहां पर कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच, किस तरीके से पार्ट ऑफ स्पीच को यूज किया जा रहा है। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। Thomas Moore and Gillies are so Gillies are so impressed in the political and social insight Hithlodey display during his description of the countries around which he traveled that they suggested he attach himself to some king at order to put his great knowledge. नहीं नहीं, फिर से पढ़ते हैं इसको। Thomas Moore and Giles are so impressed, impressed आप किसी चीज के साथ इंप्रेस्ड होते हैं, इंप्रेस्ड विद, यहां पर होगा impressed with in the with the political and social insight Hitholde display during his description of the. अब देखिए, यदि आप पूरा सेंटेंस सपोज आपको समझ में नहीं आ रहा है, इसके वर्ड मीनिंग भी समझ में नहीं आ रहा है, कॉन्टेक्स्ट भी समझ में नहीं आ रहा है, ऊपर से देखने पे सेंटेंस में ऐसा लगता है कि सेकंड पार्ट जो है इसमें कोई गलती नहीं है। Social insight Hythlodoo displays, social insight Hythlodoo displays during his description of the countries. Second part इसमें कोई कोई गलती नहीं है। आगे देख लेते countries around which he travel. Countries countries के चारों तरफ वो नहीं घूमा, कंट्रीज में से होके वो गुजरा। तो कंट्रीज थ्रू विच है, यहां पर हमको बोलना होगा through which he travel that they suggest he attach himself to some kind, he attach himself to some king in order to होना चाहिए यहां पर, एट ऑर्डर टू नहीं होता, ये होता है इन ऑर्डर टू। तो ये पार्ट इसके गलत है, इसमें सेकंड पार्ट आपका सही है। सोशल इंसाइट और कोई टेक्निकल टर्म है ये, Hitholdo display during his description of. Second part में कोई ग्रामेटिकल एरर नहीं है, तो सेकंड पार्ट इसमें सही आपका आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। The narrator introduces Aylmer as a brilliant scientist and natural philosopher who has. देखिए नरेटर जो है यहाँ पर सब्जेक्ट है, इंट्रोड्यूसेस वर्ब है, नरेटर सब्जेक्ट है, ठीक है, इंट्रोड्यूसेस वर्ब है क्योंकि इसमें एस लगा हुआ है, तो ये नरेटर सब्जेक्ट है, इंट्रोड्यूसेस वर्ब है, और ये किसी व्यक्ति का नाम है, तो ये है यहाँ पर ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो ये सही है। नरेटर एल्मर को इंट्रोड्यूस करता है किस तरीके से, as a brilliant scientist and natural philosopher, ठीक है। अब एल्मर जो है, आइलमर जो है वो एक ही व्यक्ति है, तो इसलिए हैज यहाँ पर सही है, हैज के साथ थर्ड फॉर्म लगा दिया, ये सही है, ठीक है। His experiments for a while, for a while मतलब थोड़ी देर के लिए, तो ये सही है। To marry the beautiful Georgiana, तो ये क्वेश्चन सही है, इसमें कोई गलती नहीं है, और इसका आंसर होगा ऑल आर करेक्ट. नरेटर मतलब डिस्क्राइब करने वाला कोई व्यक्ति, ठीक है, ये नाउन है। इंट्रोड्यूस का मतलब इंट्रोड्यूस करना, ये वर्ब है, और आइलमर ये किसी व्यक्ति का नाम है, ये ऑब्जेक्ट है यानी नाउन है। ब्रिलियंट क्या है? ब्रिलियंट एक एडजेक्टिव है, साइंटिस्ट एक नाउन है, ये नाउन है, ये एडजेक्टिव है, ये आर्टिकल है, एंड कनेक्टर है। नेचुरल फिलोसफर क्या है? फिलोसफर नाउन है, नेचुरल क्या है? एडजेक्टिव है, जो फिलोसफर को मॉडिफाई कर रहा है, ठीक है। अबेंडेंट मतलब छोड़ देना, त्याग देना, ये वर्ब है अबेंडेंट। हिज एक्सपेरिमेंट अपने प्रयोगों को छोड़ देना, फॉर ए वाइल मतलब थोड़ी देर के लिए, to marry the beautiful Georgiana, beautiful adjective है और जॉर्जियाना किसी व्यक्ति का नाम है इसमें, तो इसमें आपका आंसर होगा ऑल आर करेक्ट.
इसको देखते हैं, the uses of moderation by the Central Board of Secondary Education while finalising. While एक प्रपोजिशन है जिसके बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाएंगे तो ये सही है, लेकिन मॉडरेशन एक प्रोसेस है, मॉडरेशन के लिए हम यूसेज नहीं बोलेंगे, द यूज ऑफ मॉडरेशन बोलेंगे, ये गलत है। By the Central Board of Secondary Education while finalizing class 12th marks beyond the Delhi High Court directive. Delhi High Court directive के अंतर्गत आ, ये यूज ऑफ मॉडरेशन को अप्लाई किया गया है, तो यहाँ पर बियॉन्ड का कोई सेंस नहीं निकल रहा, यहाँ पर हमें बोलना चाहिए अंडर, यहाँ पर ए भी नहीं आएगा, under the Delhi High Court directive poses the use of moderation क्या है, सिंगुलर है। द यूज ऑफ मॉडरेशन एक सब्जेक्ट है जो कि सिंगुलर है, इसलिए पोजेस यहाँ पर सही है। Poses an immediate, poses an immediate question of directive poses poses an immediate question of how various states boards of education that haven't adopted. यहाँ पर एक्चुअली इमीडिएट से पहले दा होना चाहिए, directive poses the immediate question of, क्योंकि पर्टिकुलर क्वेश्चन है एक, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर वो सही गलत हो जाएगा, इमीडिएट के यहाँ पे इमीडिएट के स्थान पर दा हो जाएगा। State boards of education that haven't, ये वाला पार्ट बिल्कुल सही है, ये वाला पार्ट देखिए ध्यान से, इसमें कोई भी गलती नहीं है, फोर पार्ट सही है इसमें, फोर आपका इसमें आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे ये क्वेश्चन देखते हैं, ग्लोबल फाइनेंशियल मेजर, मेजर मतलब जो जो बड़ा ग्रुप होता है उसको हम बोलते हैं major. Global financial major Credit Suisse believe, Suisse यहाँ पर किसी कंपनी का नाम हो सकता है क्योंकि यहाँ पर बिलीव्स लिखा है तो इसका मतलब ये ये वर्ब है और ये सब्जेक्ट होगा, ठीक है। ये इसको मॉडिफाई किया गया है, global financial major Credit Suisse believes that the Indian equity market is in a worrisome zone. Worrisome zone मतलब, जोन मतलब एक एक लोकेशन, वरीसम मतलब आ, जो वरीसम मतलब चिंताजनक, ठीक है, चिंताजनक जोन में आ गया है ये। Indian equity market is in worrisome zone due to a combination of global and domestic macro economic factors like high crude prices, current account deficit and consecutive years of earning downgrade. इस सेंटेंस में कहीं कोई गलती नहीं लग रही, आप देखिए ध्यान से इसको, और ये पूरा सेंटेंस सही है, इसमें आपका आंसर होगा ऑल आर करेक्ट।
क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। Scientist from Indian Association for the Cultivation of Science Kolkata has, has गलत है इसमें, क्योंकि ये हैज किसके लिए आ रहा है, ये साइंटिस्ट के लिए आ रहा है। साइंटिस्ट प्लूरल है इसलिए हैज, हैज नहीं होगा, हैव होगा। Have created nano particle from folic acid, riboflavin and lactose and tuning नहीं होगा ये। जब यहाँ पर क्रिएटेड आया है तो यहाँ पर होगा ट्यून्ड, ट्यून्ड, ठीक है, क्योंकि साइंटिस्ट के लिए ये यूज हो रहा है तो साइंटिस्ट के लिए हमने यहाँ पर क्रिएटेड लगाया है तो यहाँ पर ट्यून्ड भी कहना सही होगा। Tune the molecule to give a green fluorescence to help, to help, help के, हेल्प के बाद हम क्या बोलते हैं, किसी चीज में हेल्प करना, टू हेल्प इन, हेल्प के बाद फॉर नहीं आएगा, help in self imaging, cell imaging, ठीक है। तो कौन सा पार्ट इसमें सही है फिर से देख लेते हैं। Scientist from Indian Association for the Cultivation of Sciences, first part इसमें सही है, फर्स्ट पार्ट में कोई गलती नहीं है। सेकंड पार्ट में हैज की जगह हैव होगा, यहाँ पर ट्यून्ड होगा और यहाँ पर आपका इन होगा। फिफ्थ पार्ट ऑलरेडी सही है, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, यह आंसर होगा फर्स्ट, फर्स्ट आपका सही है इसमें, ठीक है। इस तरीके से इस वीडियो क्लास में मैंने दस स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चन मैंने बताए हैं और मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आए होंगे। यदि कोई भी आपका फीडबैक है, कोई भी क्वेरी है तो इन नंबर्स पर और इस ईमेल आईडी के थ्रू मुझे अपना फीडबैक आप शेयर कर सकते हैं। तो इस, इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.